नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है sachinday study YouTube channel में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ GK GS के क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं और जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना और वीडियो को आगे शेयर करना। तो क्वेश्चनों को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, यदि किसी कण का रैखिक वेग दोगुना कर दिया जाए तो उसकी गति ऊर्जा होगी, तो इसकी गति ऊर्जा कितनी होगी जानेंगे। दोगुनी, आधी, चौगुनी वही रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पर उसकी गति ऊर्जा यहाँ पे चौगुनी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपका, किलोवाट ओवर एक यूनिट है। तो यहाँ पर किलोवाट ओवर एक यूनिट है, ऊर्जा की है, शक्ति की है, बल की है, संवेग की है। तो दोस्तों किलोवाट ओवर एक यूनिट आपकी ऊर्जा की होती है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन है ऊर्जा आंसर। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, निम्नलिखित में से किसे सह्याद्रि पर्वत श्रृंखला के नाम से भी जाना जाता है? पूर्वी घाट, पश्चिम घाट, शिवालिक या विंध्य। तो यहाँ पर आपका पश्चिमी घाट है, तो इसका आंसर रहेगा आपका बी। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रतिध्रुव क्या होती है? तो यहाँ पर पहला आंसर, तो यहाँ पर बताया गया है वे स्थान जो व्यवसायी रूप से पृथ्वी की सतह की विपरीत दिशा में होते हैं। अगला है आपका पृथ्वी के वे स्थान जहाँ एक समान वर्षा होती है। अगला क्वेश्चन है सी स्थल रुद्र स्थान और डी आपका पृथ्वी के वे संस्थान जहाँ एक समान सूर्य की किरणें पड़ती हैं। तो यहाँ पर आपका पहला ए है आंसर, वे स्थान जो व्यवसायी रूप से पृथ्वी की सतह की विपरीत दिशा में होते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, ग्रेट बैरियर रीफ क्या है? तो आपका क्या है यहाँ पर आपका सीधा आंसर आपको मैं बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे ये है और नीचे भी यहाँ पे बताए गए हैं, प्रबल रचना है आपकी है ग्रेट बैरियर रफ। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, हिंद महासागर में निम्नलिखित में से कौन सा तूफान अन्य तीन की अपेक्षा अधिक निरंतर रूप से आता है? तो यहाँ पर आपका चक्रवात होता है, जो हिंद महासागर में तूफान अन्य तीन की अपेक्षा अधिक निरंतर रूप से आता है, तो आपका चक्रवात। अगला क्वेश्चन आपका, बॉल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? यह आपका गुरुत्वीय बल के आधार पर यह काम करता है।
अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, भारत में राष्ट्रीय आय के प्रकलन तैयार किए जाते हैं। तो यहाँ पर किसके किए जाते हैं तो जानेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं आपके चार, राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा, राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद द्वारा या राष्ट्रीय आय समिति द्वारा। तो यहाँ पर आपका जो बताया गया है यहाँ पर वो भी हम जान लेते हैं, आपका केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। तो दोस्तों यहाँ पर आपका रहेगा ये आपका केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा रहेगा डी। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, भारत की प्रमुख वाणिज्य फसलें कौन सी हैं? तो भारत की प्रमुख वाणिज्य फसलें यहाँ पर आपकी कपास, तिलहन, जूट, गन्ना। तो यहाँ पर बी है आपका आंसर। और आपका एक आदमी दस मीटर से दूर साफ नहीं देख पाता। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है आपका, एक आदमी दस मीटर की दूर साफ नहीं देख पाता है, वह किस रोग से ग्रस्त है? तो दूरदृष्टि रहेगा, निकट दृष्टि, मायोपिया या मोतियाबिंद या दीर्घ दृष्टि। तो दोस्तों यहाँ पर अगर जो कोई भी व्यक्ति दस मीटर से दूर साफ नहीं देख पाता है तो उसे निकट दृष्टि दोष माना जाएगा, जिसे आप मायोपिया भी बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, सूची फर्स्ट का सूची सेकंड के साथ मिलान कीजिए और नीचे दिए गए विकल्प में से सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ पे एक सूची है और दो सूची, इनका जैसे कि आप जान सकते हैं पहली सूची है और दूसरी सूची ये, तो इनका आप मिलान करना है दोस्तों। जैसे कि पुलिकैट झील आपको सूची नंबर दो में देखनी है कि ये पुल पुलिकैट झील कहाँ पर है, तो जैसे कि यहाँ पर बताया गया है। और अगला है बुलून झील कहाँ पर स्थित है, जैसे कि आप राजस्थान कश्मीर से जोड़ सकते हैं। और छिलका झील आपकी राजस्थान तमिलनाडु से जोड़ सकते हैं। तो इसी प्रकार से आपका यहाँ पर ए है, तो ए आप किस तरीके से जोड़ सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे सूची नंबर दो में किस तरीके जोड़ना है, जैसे कि ए है, आंसर इसका रहेगा ए, तो यहाँ पे थ्री और वन, तो ए और बी, तो जैसे कि ए में है आपका यहाँ पर पुलिकैट झील आपका कहाँ पर है, बी में आपको मिलाना है। तो यहाँ पर आप किस तरीके से मिला सकते हैं ए और बी।
आप यहाँ से मिलान पुलिक झील ए, और अगला क्वेश्चन है आपका अगले उसमें बनता है बी, तो फर्स्ट में उड़ीसा में। अगला है, इसी तरीके से आप इनका मिलान करके मैच कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है हिम रेखा क्या है? तो हिम रेखा आपकी यहाँ पे क्या है जानेंगे। तो यहाँ पर सीधा मैं आंसर आपको बता देता हूँ। एक ऊंचाई जिसके एक स्थान पर स्थायी रूप से बर्फ रहती है और पूर्व वर्ष नहीं पिघलती है तो हिमरेखा कहलाती है। अगला क्वेश्चन है डेल्टा। अगला है डेल्टा की सही परिभाषा निम्नलिखित में से कौन सी है? तो यहाँ पर आप जान सकते हैं डेल्टा की भाषा। एक त्रिकोण तटीय भूमि जिसका निर्माण समुद्र अथवा महासागर में तैरने वाली नदी का द्वारा होता है। एक स्थान जहाँ समुद्री व नदी के जल का मिलन होता है। तो इसका जो आंसर है डेल्टा का सही परिभाषा तो आपका ये रहेगा ए, एक त्रिकोणीय तटभूमि जिसका निर्माण समुद्री अथवा महासागर में, इसका यही आंसर होने वाला है डेल्टा का। अगर जो हमारी आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को अभी एक लाइक करना और इस तरीके से और भी क्वेश्चन पाने के लिए वीडियो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना। मिलेंगे फिर एक नई जानकारी के साथ फिर से। नमस्कार।